मैं आंसुओं का बहुत आदर करती हूँ क्योंकि मैं उस संस्कार से आती हूँ जहाँ पर आंसुओं की बड़ी गरिमा और आदर होता है। मुझे दुख हुआ कि आज सभापति महोदय जी को आँसू छलकाने पड़े, मैं उसका आदर करती हूँ। लेकिन मैं उतनी ही मुस्तैदी से यह भी पूछना चाहती हूँ कि जब 600 किसानों की शहादत हो जाती है तो उनके आँसू नहीं निकलते हैं। उनके आँसू उस दिन नहीं निकले थे जब सांसदों को निलंबित कर दिया गया था, नॉमिनेटेड सांसदों को, और उनको खुले आसमान के नीचे जाड़े में रात बितानी पड़ी थी पार्लियामेंट में और उनको निलंबित कर दिया गया था। मैं जानना चाहती हूँ कि ये सेलेक्टिव आउटरीच सभापति जी के यहाँ से कैसे हो सकता है?
अब चूँकि ये दास्तां आंसुओं से शुरू हुई थी तो मैं आंसुओं से शुरू करता हूँ। कम से कम वो लोग आंसुओं का निरादर ना करें जिनकी अध्यक्षा बाटला हाउस एनकाउंटर में आतंकवादियों के शव को देखकर रोती है, मगर चौरासी के दंगे में पाँच हजार मृतकों जिनको जिंदा जला दिया गया था उस पर एक आँसू नहीं बहाती है। वैसे पार्टी के प्रवक्ताओं को कम से कम आंसुओं का तिरस्कार और आंसुओं का मजाक नहीं बनाना चाहिए।